तो आज की इस वीडियो में दोस्तों एक्सरसाइज के अंदर के कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री, आपको क्या करना है यहाँ पर, how will you explain the statement we can not see the objects in the dark room. ये आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। मतलब हम लोग अंधेरे में कोई चीज़ को नहीं देख सकते, ये क्यों हो रहा है, ये आपको एक्सप्लेन करना है। तो इसके लिए आपको एक कंसेप्ट पता होना ज़रूरी है दोस्तों, कोई भी चीज़ हमें क्यों दिखती है। मान लेते हैं देखिए ये जो पेन है ये हमें क्यों दिख रहा है, क्योंकि दोस्तों ये पेन के ऊपर सनलाइट गिर रहा है, ठीक है, और वो जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट करके हमारे आँख में जा रहा है, इसी वजह से दोस्तों ये पेन हमें दिख रहा है, ठीक है। ये पेपर हमें क्यों दिख रहा है दोस्तों, इस पेपर के ऊपर सनलाइट गिर रही है और लाइट यहाँ से रिफ्लेक्ट करके हमारे आँख में जा रही है, ठीक है। तो अगर यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट करके हमारे आँख में नहीं जाएगी तो हमें ये पेपर नहीं दिखेगा, ठीक है। तो क्योंकि दोस्तों ये जो लाइट है यहाँ से रिफ्लेक्ट करके हमारे आँख में जा रही है, इसीलिए हमें ये ऑब्जेक्ट दिख रहा है। मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट वो हमें क्यों दिखता है, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, मान लेते हैं ये एक ऑब्जेक्ट है, ये हमें क्यों दिखता है, क्योंकि इसके ऊपर जो है लाइट गिरती है, ठीक है, और ये लाइट रिफ्लेक्ट करती है और रिफ्लेक्ट हुई लाइट जो है हमारे आँख में जाती है। मान लेते हैं ये हमारी आँख है, ठीक है, तो अगर ये रिफ्लेक्ट की हुई लाइट हमारे आँख के अंदर चली जाएगी तो ही हमें ये ऑब्जेक्ट दिखेगा, अदरवाइज़ हमें ये ऑब्जेक्ट नहीं दिखेगा। जैसे कि मान लेते हैं अगर कोई एकदम क्लीन ग्लास है, ठीक है, एकदम क्लीन ग्लास है मान लेते हैं, किसी शोरूम में अगर आप गए हो तो वहाँ पे एकदम क्लीन ग्लास होती है, ठीक है। तो क्लीन ग्लास के केस में क्या होता है दोस्तों, लाइट यहाँ से जो है इस पर गिरती तो है लेकिन यहाँ से रिफ्लेक्ट नहीं करती, ये आगे चली जाती है, ठीक है, ओके। तो आपको जो है यहाँ से जो है दोस्तों, आपको यहाँ से वो ग्लास दिखाई नहीं देती, जब तक ये लाइट रिफ्लेक्ट नहीं करेगा तब तक आपको वो चीज़ दिखाई नहीं देगी, ठीक है। तो डार्क रूम में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर देखिए जो डार्क रूम है उसके अंदर क्या होता है, कोई लाइट प्रेजेंट नहीं होता। तो अगर लाइट प्रेजेंट नहीं है तो लाइट ऑब्जेक्ट के ऊपर गिरेगी ही नहीं, और लाइट ऑब्जेक्ट के ऊपर गिरेगी नहीं तो वो रिफ्लेक्ट नहीं करेगी, इसीलिए हमें ऑब्जेक्ट जो है डार्क रूम में नहीं दिखाई देता। तो आंसर कैसे लिखना है दोस्तों, light reflects from the surface of object, when this light enters our eyes we can see the object. मतलब हमें ऑब्जेक्ट कब दिखता है, जब कोई लाइट जो है किसी सरफेस से रिफ्लेक्ट होकर हमारे आँख के अंदर जाता है तभी हमें ऑब्जेक्ट दिखता है, ठीक है। बट डार्क रूम में क्या होता है, in dark room light is not present, light वहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, so light can not enter our eyes, इसके वजह से लाइट हमारे आईज के अंदर एंटर नहीं होती है, इसीलिए दोस्तों डार्क रूम में हमें ऑब्जेक्ट नहीं दिखता, ठीक है। Therefore we can not see the object in the dark room, इतना आंसर आपको लिखना है। अब दोस्तों यहाँ पे ये वीडियो खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हमने जो देखिए यहाँ पर।